अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप तो हम लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में हम सऊदी अरब की कुछ बड़ी और इम्पोर्टेंट जो अपडेट आ रही है वो आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं। पहली अपडेट ये है कि सऊदी अरब में 4 दिसंबर से एक और नया कानून जो है वो लागू होने जा रहा है। अपडेट के मुताबिक बताया यह गया है कि हर किस्म की शॉप पर इलेक्ट्रॉनिक बिल मशीन होना ज़रूरी है। 4 दिसंबर से अगर किसी भी शॉप पर इलेक्ट्रॉनिक बिल मशीन नहीं होगी तो उसको गिरामा होगा। जी दोस्तों, अगर जितनी भी सऊदी अरब के अंदर शॉप मौजूद है यानी दुकानें मौजूद हैं, हर दुकान पर इलेक्ट्रॉनिक बिल मशीन जो है वो 4 दिसंबर से होनी ज़रूरी है। अगर किसी भी दुकान पर 4 दिसंबर से इलेक्ट्रॉनिक बिल मशीन नहीं होगी तो उस दुकान को गिरामा किया जाएगा, यानी जुर्माना उस पर दिया जाएगा बलदिया की टीम की तरफ से। जब भी चेकिंग के दौरान बलदिया की टीम देखेगी किसी भी दुकान पर इलेक्ट्रॉनिक बिल मशीन नहीं होगी तो उस दु-, उस दुकान को जो है वो फ़ाइन बलदिया की टीम जो है वो मारेगी। तो अगर आप भी दुकानदार हैं तो इस चीज़ का ख्याल ज़रूर रखें। इसके अलावा अगली अपडेट ये है कि सऊदी जवाज़ात से सवाल पूछा गया है कि जो इकामा और वीज़ा विजिट वीज़ा बढ़ाने का सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से ऐलान किया गया है, ये किन देशों के नागरिकों का बढ़ाया जाएगा? क्या इंडिया पाकिस्तान के लोगों का बढ़ाया जाएगा या नहीं बढ़ाया जाएगा? इस सवाल का जवाब देते हुए सऊदी जवाज़ात ने कहा है कि जिन देशों पर फ़्लाइट की पाबंदी सऊदी गवर्नमेंट ने लगा रखी है उन देशों में जो फंसे हुए लोग हैं उनका वीज़ा इकामा जो है वो फ्री में बढ़ाया जाएगा। यानी कि इसमें इंडिया पाकिस्तान का भी सऊदी जवाज़ात की तरफ से जिक्र किया गया है। इंडिया पाकिस्तान और जिन छः देशों की फ़्लाइट 1 दिसंबर से यानी कल से ओपन हो रही है, उन छः देशों में जो फंसे हुए लोग हैं उनका वीज़ा इकामा विजिट वीज़ा जो है वो सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से बढ़ाया जाएगा। तो यहाँ पर जवाज़ात ने जो है वो क्लियर कर दिया है कि तमाम लोगों का वीज़ा इकामा जो है वो बढ़ाया जाएगा, चाहे आप पाकिस्तान से हैं, इंडिया से हैं या फिर जिन देशों पर और फ़्लाइटों की पाबंदी रखी लगी हुई है उन देशों से अगर आप हैं तो आपका वीज़ा इकामा जो है वो बढ़ाया जाएगा। यहाँ पर एक अपडेट ये भी दी गई है कि अगर आपने सऊदी अरब के अंदर 2 वैक्सीन लगवा कर छुट्टी पर गए हुए हैं तो आपका वीज़ा इकामा सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से नहीं बढ़ाया जाएगा। यानी अगर आपने 2 वैक्सीन लगवा कर छुट्टी पर आए हुए हैं तो आपका वीज़ा इकामा जो है वो ऑटोमेटिक नहीं बढ़ाया जाएगा। अगर आपका वीज़ा इकामा समाप्त होता है तो फिर आपको अपने कंपनी या कफ़ील से ही कांटेक्ट करना होगा, आपकी कंपनी आपका कफ़ील ही बढ़ाएगा। बाकी अगर आप उससे पहले आए हुए हैं, एक वैक्सीन लगवा के आए हुए हैं या फिर एक भी वैक्सीन नहीं लगवा के आए हुए हैं, जो पहले लोग आए हुए हैं उनका वीज़ा इकामा यहाँ पर सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से बढ़ाया जाएगा। जवाज़ात की तरफ से इस हवाले से जानकारी दी गई है। इसके अलावा अगली अपडेट ये है कि सऊदी जवाज़ात से एक वर्कर ने सवाल पूछा है कि मेरे कंपनी के डायरेक्टर ने मेरा हुरूब फाइल कर दिया था जबकि मैं काम पर मौजूद था और कुछ ही दिनों के अंदर हुरूब को कैंसिल करने के बाद मेरा फ़ान एग्जिट लगा कर दे दिया। अब मैं सऊदी अरब से आ चुका हूँ, जानना ये चाहता हूँ कि क्या नए वीज़े पर सऊदी अरबिया में आ सकता हूँ या नहीं। इस सवाल का जवाब देते हुए सऊदी जवाजात ने कहा है कि जो लोग सऊदी अरब से कानूनी तौर से फ़न एग्जिट लगवा कर जाते हैं, अगर उनके ऊपर किसी तरह का कोई मुकदमा नहीं है तो वो कभी भी सऊदी अरब में आ सकते हैं नए वीज़े पर। जबकि जवाजात ने आगे ये भी कहा है कि हुरूप लगने के पंद्रह रोज़ के अंदर अंदर हुरूप को कैंसिल कराया जा सकता है। पंद्रह रोज़ गुजर जाने के बाद वर्कर की जो फाइल है वो सील कर दी जाती है और फिर मामला जो है वो लेबर कोर्ट में चला जाता है। पंद्रह रोज़ गुजर जाने के बाद अगर आपको हुरूप कैंसिल कराना होता है तो फिर आपको लेबर कोर्ट से कांटेक्ट करना होता है और वहाँ पर हर तरह के सवाल आपसे पूछे जाते हैं, क्यों आपको हुरूप लगाया गया। अगर आप कंपनी के पास से भागे हुए हैं या कफिल के पास से भागे हुए हैं तब आप कुछ नहीं कर सकते हैं, लेकिन अगर आप कंपनी या कफिल के पास काम कर रहे थे और फिर भी आपकी कंपनी, आपके कफिल ने आपको हुरूप लगा दिया है तो ऐसी सूरत में आप जो है वहाँ पर अपने जो भी सबूत हैं वो पेश कर सकते हैं, जिसके बाद लेबर कोर्ट जो है अगर आप सही हैं तो आपके हक़ में जो है वो फ़ैसला करेगा और वहाँ से फिर आपका हुरूप जो है वो कैंसिल कर दिया जाएगा और फिर वहाँ से आपका फ़न एग्जिट भी लगाया जा सकता है। फ़न एग्जिट लग अगर लेबर कोड से लगाया जाता है तो फिर आप सऊदी अरब से अगर जाते हैं तो नए वीज़े पर कभी भी सऊदी अरबिया आ सकते हैं।